Hello guys, I welcome all of you to the our YouTube channel Gyan with sachin. तो दोस्तों आज की सेशन में बात करेंगे यूपी पॉलिटेक्निक के जितने भी स्टूडेंट्स हैं, जो भी स्टूडेंट्स जिनका एडमिशन यूपी पॉलिटेक्निक 2022 के किसी भी गवर्नमेंट कॉलेज हो या प्राइवेट कॉलेज हो या एडेड कॉलेज में एडमिशन हो गया है, तो उनके हम स्कॉलरशिप से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट अपडेट है उसके बारे में सूचित करना चाह रहे हैं। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए और चैनल पर पहली बार विजिट करा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। इसके साथ साथ ही बता दूं आप सभी को कि आपके सेमेस्टर एग्जामिनेशन की जो तैयारी होगी इस चैनल पर एक तारीख से शुरू कर दी जाएगी और जितनी भी बुक है उनकी पीडीएफ और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर की पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर पहले ही मैं प्रोवाइड कर चुका हूं। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम लिंक है, वहां पर ज्वाइन करके आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को और बुक्स को देख सकते हो। ठीक है, तो चलिए अपने इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों आपको बता दें हम कि जो यूपी स्कॉलरशिप होती है उसी के अंतर्गत आप लोगों का यूपी पॉलिटेक्निक का स्कॉलरशिप भरा जाता है। तो इस बात को आप अच्छे से समझ लेंगे कि आपको अगर ये नहीं पता है कि आपको जो यूपी स्कॉलरशिप भरी जाएगी, पॉलिटेक्निक वालों की स्कॉलरशिप फॉर्म फिल किया जाएगा, वो कोई और साइड आएगी या कुछ और अलग तरीके से होता है तो नहीं होता है। देखो मैं प्रोसेस के बारे में भी ज़रा बताऊंगा, तो अंत तक बने रहोगे, वीडियो थोड़ी लंबी हो जाएगी भले, लेकिन आपको अच्छे से सब कुछ समझ में आ जाएगा और मेरी स्कॉलरशिप कितनी आई थी और आपकी एक्सपेक्टेड स्कॉलरशिप कितनी आएगी उसके बारे में भी बताऊंगा। ठीक है, तो वीडियो के अंत तक थोड़ा बड़े बने रहिए और स्किप ना करेंगे तो आपके लिए ही बेहतर होगा, मेरे लिए नहीं। तो देखो यूपी स्कॉलरशिप के जो साइट पे मैं विजिट किया हूँ, इसी स्कॉल इसी साइट पर आपकी स्कॉलरशिप की फॉर्म भरी जा रही है। ठीक है, अब बताता हूँ कि कैसे आपको अभी से खुद से अप्लाई करना है या कॉलेज से अप्लाई करवाना है या कहीं और से अप्लाई करवाना है। देखिए जब मेरी स्कॉलरशिप की फॉर्म भरी जा रही थी, अभी देखो हम ही नहीं भरे हैं अपने स्कॉलरशिप का फॉर्म, मैं भी भरूंगा, मैं बता रहा हूं कि किस तरीके से होगा। जब मैं अपने स्कॉलरशिप का फॉर्म फिल किया था तो लगभग वो नवंबर के बाद ही करा था फिल। ठीक है, नवंबर के बाद ही फिल करा था अपने यूपी स्कॉलरशिप का फॉर्म। इसमें क्या होता है, दो चीज़ का जो रोल होता है बहुत इंपॉर्टेंट होता है। एक तो आपका प्रोविजनल एडमिशन लेटर जिस पर आपका फ़ीस मेंशन होता है सात हज़ार तीन सौ सत्तर और तीन हज़ार या दस हज़ार तीन सौ सत्तर। दूसरा नंबर, आपको जो ग्यारह सौ बहत्तर रुपये की डीडी दी जाती है वो उसका बहुत ही अच्छा रोल होता है इसमें, मतलब वो फ़ीस रिसिप्ट के अंतर्गत आता है। और तीसरा नंबर, अगर आप हॉस्टलर हैं तो तेईस सौ रुपये आपकी जो डीडी लगी होती है, हॉस्टल की फ़ीस लगी होती है, उसकी फ़ीस रिसिप्ट। क्योंकि हॉस्टल वालों के लिए में अपॉर्चुनिटी ये होती है कि जो हॉस्टल की फ़ीस वो तेईस सौ रुपये पे करते हैं वो स्कॉलरशिप के अंतर्गत रिटर्न हो जाती है, मतलब आपको स्कॉलरशिप में जोड़ करके आपके पैसे वापस किए जाते हैं। ठीक है, मैंने प्रीवियस वीडियो में भी बताया था और इस वीडियो में भी बता रहा हूँ कि जो स्कॉलरशिप की फ़ी हॉस्टल की फ़ीस होती है वो स्कॉलरशिप में दे दी जाती है। तो देख देख रहे होंगे ये स्टूडेंट लिखा है और नीचे लिखा है रजिस्ट्रेशन और फ्रेश लॉगिन और रिन्यूअल लॉगिन। देखो इसमें क्या होगा कि रजिस्ट्रेशन आपको पहले करना होगा। जैसे मैं फर्स्ट सेकेंड ईयर का छात्र हूँ तो मुझे रजिस्ट्रेशन करने की ज़रूरत नहीं है, मैं सीधा क्या करूँगा, रिन्यूअल लॉगिन पर जाऊँगा, ठीक है। लेकिन आप लोग यूपी पॉलिटेक्निक के अंतर्गत न्यू रजिस्ट्रेशन करने वाले हैं तो आप रजिस्ट्रेशन पर जाएंगे। जब आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा तब आप फ्रेश लॉगिन पर क्लिक करके अपने आगे को प्रोसेस को बढ़ाएंगे, ठीक है। अब मैं ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स के बारे में बात कर लूँ तो ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स जो आप लोगों के लिए हैं वो है इनकम सर्टिफिकेट बहुत इंपॉर्टेंट होता है, आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट बहुत इंपॉर्टेंट होता है, अगर जिसका कास्ट है तो कास्ट सर्टिफिकेट, आपके आधार कार्ड वो बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसके साथ साथ ही सबसे इम्पोर्टेंट थिंग्स ये है कि आपका जो बैंक अकाउंट होना वो आपके आधार कार्ड से लिंक होना चाहिए, वरना पैसा नहीं आएगा। ये मैं बार बार बता रहा हूँ, इसको अच्छी तरीके से समझेंगे तभी आपको समझ में आएगा। अगर आप किसी भी अकाउंट को डाल देते हैं तो ऐसा नहीं है, अभी से बता रहा हूँ, किसी से मत पूछिए, किसी फैकल्टी मेंबर से मत पूछिए, किसी स्टूडेंट्स, किसी सीनियर का सलाह मत लीजिए। मैं बता रहा हूँ, अगर आपका बैंक आपके आधार कार्ड से लिंक नहीं है तो अभी लिंक करा लीजिए। और उसके साथ साथ ही आपका जो आधार कार्ड है उस पर जो मोबाइल नंबर पड़ा है वो अपडेट नहीं है तो उसे अपडेट करवा लीजिए, क्योंकि एक ओटीपी आएगी जो आधार कार्ड वेरिफिकेशन होगा, और दूसरे दूसरे के साथ साथ ही, ठीक है, एक ओटीपी आएगी और उसके साथ साथ ही आपका वो जो कहते हैं ना आधार कार्ड से लिंक, वही इम्पोर्टेंट होता है। और एक इम्पोर्टेंट और चीज़ बता दूं आप सभी को कि जो भी बैंक अकाउंट आप डालते हैं ना, अगर वो एक ही बैंक अकाउंट होगा तो शायद उसी में पैसा आ जाए, वरना आप जो बैंक अकाउंट डालते हैं वो उसमें पैसा नहीं आता है, आपके किसी और बैंक अकाउंट में आपका पैसा ट्रांसफ़र कर दिया जाता है, बशर्ते वह आधार कार्ड से लिंक होना चाहिए। तो आप अपने अकाउंट को आधार कार्ड से लिंक करा लीजिए। और दूसरी नंबर उन स्टूडेंट्स का डाउट मैं ख़त्म कर देता हूँ कि जो अपने घर से दूसरे ज़िले में गए होंगे, क्या उन्हें उस ज़िले में अकाउंट खुलवाने की ज़रूरत है? तो देखो, मैंने भी अपना अकाउंट नहीं खुलवाया है और स्कॉलरशिप मुझे प्रोवाइड की गई है। तो ऐसी अब कोई इम्पोर्टेंस नहीं रह गई है कि जिस ज़िले में आप पढ़ाई कर रहे हो उस ज़िले का अकाउंट होल्डर आप होना चाहिए, ऐसा कुछ नहीं है। आपका अकाउंट सिर्फ आधार कार्ड से लिंक होना चाहिए और आपके डॉक्यूमेंट्स एक्यूरेट होने चाहिए, इनकम सर्टिफिकेट पुराना नहीं होना चाहिए। उसके साथ साथ ही जो भी फीस रिसिप्ट वगैरह है वो एक्यूरेट आप अपने लगा दो और सही से अपने डॉक्यूमेंट को वेरीफाई करो, सही से जो भी फॉर्म फिल किए हो वो सही से फिल करो, आपको प्रॉपर हर एक चीज़ अच्छी तरीके से प्रोवाइड की जाएगी, स्कॉलरशिप आपको मिलेगी। अब लास्ट में बात कर लूँ कि आपका स्कॉलरशिप कब से भरा जाएगा, तो बिल्कुल देखो, आपकी स्कॉलरशिप की फॉर्म भरी जा रही है, लेकिन आपको ऐसे नहीं भर सकते। जब आपके कॉलेज से बोला जाएगा कि आप अपने यूपी स्कॉलरशिप के फॉर्म को अप्लाई करो, तो अप्लाई करके उन्हें क्या देना है, समरी रिकॉर्ड देना है। और उसके साथ साथ ही समरी रिकॉर्ड के साथ साथ ही सारे डॉक्यूमेंट्स के झेरोक्स देने होते हैं और एक रिसिप्ट नहीं, दो दो रिसिप्ट लगानी होती है। मतलब जितने भी डॉक्यूमेंट्स होंगे सबके एक एक झेरोक्स और उसके साथ साथ एक और फाइल में एक और झेरोक्स के साथ आपको लगा करके जमा करना होगा।
फिर आपका जो स्कॉलरशिप है वो लगभग जनवरी तक या दिसंबर तक आपका स्कॉलरशिप पहली किस्त में अकाउंट में आपके ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। तो बिल्कुल टेंशन वाली बात नहीं है। बाकी और कोई भी डाउट हो यूपी स्कॉलरशिप से संबंधित तो आप उसे मुझसे पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye, tata, love you all.